Hello friends, welcome to Sagar English classes. Sagar English classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, हम लोग सीखने वाले हैं Article Writing के बारे में कि आर्टिकल कैसे लिखा जाता है। तो देखिए, एस्से और आर्टिकल दोनों में बस थोड़ा सा डिफरेंस है कि जो एस्से होता है उसमें हेडिंग वाइज हर चीज़ लिखनी होती है और आर्टिकल जो होता है इसमें कोई हेडिंग नहीं पड़ी। देखिए, मैंने यहाँ पे पैराग्राफ तो स्टार्ट किया बट यहाँ पे कोई हेडिंग नहीं है। ठीक है, एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरा एक और अंतर है कि जो एस्से होता है वो किसी के नाम से नहीं होता है और आर्टिकल जो होता है वो बाई नेम, किसी न किसी का नाम वहाँ पे दिया होता है। By Radha, by Geeta, by Sohan, by Suresh, है ना, ऐसे करके मैं बाई अपना नेम यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, बाई सागर। तो अभी इस हमारा जो आर्टिकल का टॉपिक है वो क्या देखिए, तो कह रहा है write an article on the given topic in about hundred to one hundred fifty words, यानी सौ से लेकर के डेढ़ सौ शब्द के अंतर्गत एक आर्टिकल लिखना है और उसका जो टॉपिक दिया गया है वो क्या है, कंप्यूटर्स Boon Or Bane. जो कंप्यूटर होते हैं वरदान हैं या फिर अभिशाप हैं, इसके बारे में हमें एक आर्टिकल तैयार करना है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसको आर्टिकल को कैसे लिखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि कोई भी आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, बिना कोई हेडिंग डाले हमको पैराग्राफ स्टार्ट करना है। तो पैराग्राफ में मैंने क्या स्टार्टिंग में लिखा है, some people say that the computer is one of the greatest inventions of human kind. यानी कुछ लोग ये बात कहते हैं कि जो कंप्यूटर हैं ये मानव जाति के आविष्कारों में से या सबसे ग्रेटेस्ट आविष्कारों में से, सबसे महान आविष्कारों में से क्या है, एक है। ठीक है, कौन? कंप्यूटर। कंप्यूटर का हिंदी की अगर बात करें तो फ्रेंड्स इसको हम संगणक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संगणक। बहुत से लोग कंप्यूटर को अभी तक कंप्यूटर के नाम से ही जानते हैं। हाउएवर, तब भी अदर पीपल थिंक that, जो अन्य लोग हैं वो भी इस चीज़ को क्या विचार करते हैं, क्या सोचते हैं कि computers make life their life most stressful, कि जो कंप्यूटर हैं वो उनके जीवन को अधिक स्ट्रेसफुल यानी तनावपूर्ण बनाते हैं। तनाव मतलब चिंता से परिपूर्ण करना। There is no denying that computers have become an integral part of human life. इस बात को हम लोग डिनाई नहीं कर सकते, इनकार नहीं कर सकते कि जो कंप्यूटर्स हैं वो एक इंटीग्रल पार्ट बन चुके हैं या कह लीजिए महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुके हैं किसका, ह्यूमन लाइफ, मानव जीवन का। इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्या देखिए, always sorry almost every profession benefits from computer. अधिकांश अगर देखा जाए तो प्रत्येक व्यवसाय जो है वो कंप्यूटर से लाभान्वित हो रहा है। चाहे बैंक में ले लीजिए वहाँ भी कंप्यूटर, स्कूल में ले लीजिए वहाँ भी कंप्यूटर, हॉस्पिटल में ले लीजिए वहाँ भी कंप्यूटर। तो अधिकांश देखा जाए तो जितने भी प्रोफेशंस हैं, जितने भी व्यवसाय हैं, सभी में क्या है, कंप्यूटर का यूज़ हो रहा है।
Childrens have been reaping benefits from the constant use of computers. जो बच्चे हैं वो भी कंप्यूटर के प्रयोग से अपना बेनिफिट प्राप्त कर रहे हैं, अपना लाभ प्राप्त कर रहे हैं। It helps them in their homework. क्यों? क्योंकि जो बच्चों की हेल्प करता है कंप्यूटर, वो किस चीज़ चीज़ में करता है? तो देखिए क्या है, एक तो उनके होमवर्क में, उनके प्रोजेक्ट के कार्य में, असाइनमेंट में, है ना, इन सभी चीज़ों में कंप्यूटर उनकी हेल्प करता है। नेक्स्ट देखिए क्या है, it not only provides information, ये केवल सूचनाएँ ही नहीं प्रोवाइड करता, केवल सूचनाएँ ही नहीं प्रदान करता, बल्कि on a variety of subject, भी कोई विषय ले लीजिए, किसी विषय के वैरायटी का मतलब होता है अनेक प्रकार के, अनेक प्रकार के विषयों पर सूचनाएँ ही नहीं केवल देता है बल्कि कुछ और भी देता है। तो वो और क्या देता है, but also links corners of the world, बल्कि ये संसार के कोने कोने से हमें लिंक कर देता है, नहीं जोड़ देता है। कौन? कंप्यूटर। नेक्स्ट देख लेते हैं पैराग्राफ सेकंड क्या है। यहाँ भी मैंने कोई हेडिंग नहीं डाल रखी है, बिना हेडिंग के ही पैराग्राफ राइट करना होता है आर्टिकल में। ऑन द अदर हैंड, दूसरी ओर, excessive use of computers has its own set of disadvantage. दूसरी ओर अगर देखा जाए तो अगर एक्सेसिव यूज करते हैं, ज़्यादा प्रयोग करते हैं किसका, कंप्यूटर का, तो क्या है, has its own set of disadvantage, तो इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। जैसे एडवांटेज का मतलब लाभ है तो डिसएडवांटेज का मतलब हानियाँ, इसकी कुछ अपनी हानियाँ भी हैं। और वो क्या है, too much use of computers can cause deterioration of vision. एक तो ये हमारी दृष्टि पे प्रभाव डालता है, ठीक है, दृष्टि हमारी मतलब जो देखने की क्षमता है उस पर ये प्रभाव डालता है। Spending more time on computers harms physical health. अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम कंप्यूटर पे स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है, बिता रहे हैं, तो ये कौन सी हार्म करता है, फिजिकल हेल्थ। एक तो हमारा शारीरिक स्वास्थ्य बेकार होगा, which might result in being oversight, जिससे क्या होगा सर, ओवरवेट, हमारा वजन क्या होगा, बढ़ेगा। और and in problems of the spine, और इससे हमारी जो प्रॉब्लम होती है कौन सी चीज़ की, स्पाइन की, तो स्पाइन की भी प्रॉब्लम होती है। स्पाइन क्या है समझ लीजिए एक बार सभी लोग कि जो स्पाइन होता है इसको हम लोग मेरुदंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मेरुदंड, जिसको आप रीढ़ की हड्डी कहते हैं, ठीक है। इसमें भी प्रॉब्लम आती है क्योंकि कंप्यूटर चलाते समय हमें झुकना पड़ता है, झुके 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 क्या होता है, रीढ़ की हड्डी में दर्द होने लगता है, रीढ़ की हड्डी को प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट समझते हैं क्या है, the major problem which is affecting children nowadays is their addiction to computers. जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो कि आज के बच्चों को ज़्यादा अफेक्ट कर रही है, प्रभाव डाल रही है, वो कौन सी है, is their addiction to computers. यानी बच्चे जो है आदी हो चुके हैं, आदी का मतलब होता है उनको लत लग चुकी है किसकी, कंप्यूटर की।
The result of which is their distraction from studies. और इसका रिजल्ट ये है, इसका परिणाम ये है कि बच्चे अपनी पढ़ाई से, अपनी स्टडी से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी उनकी दिशा पढ़ाई के बजाय किस चीज़ में, कंप्यूटर की ओर जो है उनको ले जा रही है। नेक्स्ट क्या देखिए, थर्ड पैराग्राफ में यहाँ भी कोई हेडिंग नहीं है। If the time spent on computers is regulated, यदि कंप्यूटर के ऊपर अपना स्पेंड किया गया समय, यानी कंप्यूटर पे खर्च किया गया अपना समय, यानी कंप्यूटर चलाते समय जितना भी समय हमने क्या किया है अपना बर्बाद कर दिया है, यदि उसको हम रेगुलेट कर लें, नियंत्रित कर लें, बचा लें, तो then it can surely be use to make our work easier. तो इससे हमारा जो वर्क होगा वो थोड़ा ईजी हो जाएगा, आसान हो जाएगा। अगर हम जितना समय कंप्यूटर पे बेकार की चीज़ों में दे रहे हैं वो बचा लें, उसको नियंत्रित कर लें, तो हमारा बाकी जो काम है वो आप काफ़ी ईजी यानी आसानी से हो जाएंगे। दस इस प्रकार if used in the right way, यदि हम सही से कंप्यूटर का यूज़ करते हैं तो computers will only change life for better, तो कंप्यूटर हमारे जीवन को और बेहतर बनाएंगे, न कि उसको बेकार करेंगे। लेकिन क्या करना है हमें, कंप्यूटर को सही से यूज़ करना है, प्रॉपरली यूज़ करना है, न कि उसको ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ नहीं करना है, यानी उसका प्रॉपर यूज़ करना है, मतलब भर का यूज़ करना जितना आपको सुटेबल लगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा आर्टिकल हो गया जिसका हमारा टॉपिक था Computer Boon Or Bane, कंप्यूटर वरदान या अभिशाप। तो फ्रेंड्स इसको तैयार कर लीजिए, क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Okay students, thank you, thanks for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर करें। Thank you.